कहानियों की श्रृंखला में एक बार पुनः मैं आप सभी का स्वागत करती हूँ। आज मैं आपके समक्ष Dr lata agarwal ki kahani Risan लेकर उपस्थित हुई हूँ। यदि आपको यह कहानी अच्छी लगे तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब करें। Dr lata agarwal ki kahani Risan. कल शाम हल्की बूंदाबांदी के बाद आज की सुबह और दिनों जैसी सामान्य थी। कुछ भी अलग नहीं था। स्वच्छ धुला धुला आसमान। आज संडे है, सप्ताह का आखिरी दिन, राम्या का अवकाश है। मैंने तय कर लिया था आज लंच में उससे बात करके ही रहूंगी। राम्या, बेटे लड़के वालों के कई फ़ोन आ चुके हैं, क्या जवाब दूं उन्हें, बताओ मुझे। अरे कह दो लड़की शादी नहीं करना चाहती। मानो जुबान पर तैयार रखा शब्द उसने फटाक से उगल दिया। ऐसे कैसे चलेगा बेटी, आखिर मानती क्यों नहीं? दुनिया ऐसे नहीं चलती, तुझे ब्याह करना पड़ेगा। फिर मेरा क्या भरोसा, कब डेरा उठ जाए। मैंने क्षुब्ध होते हुए कहा। मेरी प्यारी माँ को कुछ नहीं होगा, डोंट वरी। और मुझे एक झप्पी दे, कितनी बेफिक्र अंदाज में कहकर वह उठ खड़ी हुई। कहाँ चली? मैं तुझसे बात कर रही हूँ। देख मेरी बच्ची, सब कुछ जानने के बाद भी ये भले लोग हैं, रिश्ता करना चाहते हैं। परिवार समझदार लगता है, खासकर लड़का। माँ, कोई आप पर या मुझ पर एहसान नहीं कर रहा, समझी? गुनाह हमने नहीं किया है जो लोगों के तरस का कारण बने। अरे दिमाग से निकाल दो यह अपराध बोध, और यह भी कि तुम्हारे हाथों की लकीर में कन्यादान की रेखा है। कहते हुए राम्या अपने कमरे में चली गई। क्या करूं इस लड़की का, कुछ समझने को ही तैयार नहीं। कितना जहर भरकर बैठी है मन में। भला जहर भी इलाज है किसी बीमारी का? दोष तो उसे भी नहीं दे सकती जिसका बचपन ही हादसों, नफरतों, उल्हानों की जमीन पर गुजरा हो। उस पर तो कटीली झाड़ियां ही लगना है। किसी महकदार या छायादार दरख्त की उम्मीद क्यों कर हो? कौन समझाए इसे, जिंदगी ऐसे नहीं गुजरती। पगली दिल पर कितना बोझ लिए जी रही है। खुद भी दुखी है और मुझे भी रात दिन की फिक्र में डाल रखा है। हाँ बूझ, यही बोझ तो है जो राम्या को खुशियों से नाता जोड़ने नहीं दे रहा। उसने ज़िंदगी को इतना समेट रखा है कि कोई भी उसकी ज़िंदगी की सीमा रेखा में प्रवेश नहीं पा रहा। यहाँ तक कि स्वयं मैं भी नहीं समझ पा रही आखिर उसके मन में क्या चल रहा है। जब भी ब्याह की बात करती हूँ, स्पष्ट ना का जवाब मिलता है। माता पिता बेटियों के जीवन को लेकर कितने सपने देखते हैं, मगर अभागी राम्या के लिए माता पिता ही उसकी ज़िंदगी का नासूर बन बैठे हैं। अतीत का वह कालचक्र आंखों के आगे तांडव करने लगा। संडे ही का दिन था उस दिन। यूं तो मैं हर रोज़ सुबह पाँच बजे उठ जाती थी, कारण स्कूल जाने से पहले सारे काम जो निपटाने होते। फिर राम्या की जिम्मेदारी भी एक अकेले उस पर ही थी। किंतु कल से आर्थराइटिस का दर्द कुछ बढ़ गया था। फिर संडे होने से सोचा, जब ईश्वर ने ही मोहलत दे दी है तो क्यों न इस काया को ही कुछ विश्राम दे दूं, वरना हर दिन पाँच बजे से जो मशीन की तरह शुरू होती हूँ तो देर रात गए तक अविराम चलती ही रहती हूँ। मशीन, हाँ मशीन ही कहूँगी, महज फर्श की बलिवेदी पर स्वयं की आहुति देती रहती। प्रतेश से कभी पति का प्यार तो छोड़िए, स्नेह के दो बोल भी न मिल पाए। फिर भी एक संस्कारी पत्नी का फर्ज निभाती, सुबह सुबह घर के कार्यों को निपटाती, रतेश के लिए नाश्ता लंच बनाती, उसका सामान सहेजती ताकि सही समय पर दफ्तर जा सके। तब कहीं जाकर बेटी राम्या को तैयार कर झूला घर छोड़ते हुए अपने स्कूल के लिए रवाना होती। मैंने जानबूझकर राम्या को अपने ही स्कूल के पास एक झूला घर में रखा ताकि छुट्टी में उसकी देखभाल कर सकूं। रतेश के व्यक्तित्व में किसी के लिए फिक्र जैसा कोई भाव न था। उफ, कितना मुश्किल होता है जीवन साथी का होकर भी न होना। खैर, अलसाई सी मैं बिस्तर पर ही करवटें बदल रही थी कि अचानक पंचम स्वर में रतेश की आवाज़ गूंजी, तुम्हारे माँ बाप ने यही सिखाकर भेजा है, दिन इतना चढ़ाया है मगर अभी तक पसरी पड़ी हो। यह कैसी भाषा में बात कर रहे हो रतेश? अभी तो सात ही बजे हैं, फिर आज छुट्टी है, मैंने घड़ी देखते हुए कहा था। मतलब तुम्हें नहीं उठना? वह लगभग चिल्लाते हुए बोला। धीरे बोलो रतेश, राम्या सो रही है। और मैंने ऐसा कब कहा? उठ रही हूँ बस, आज जरा आर्थराइटिस का दर्द।
मुझे तुम्हारी कहानी में कोई दिलचस्पी नहीं। मेरी बात पूरी होती उससे पहले ही रतेश ने अपना जहर बुझा तीर मुझ पर छोड़ा। मैं जानती हूँ उसकी मुझमें कोई दिलचस्पी नहीं है, इसलिए मेरी सदा कोशिश रही जब भी रतेश आक्रोश में हो मैं खामोश रहूं। बेकार बात बढ़ाने से क्या फ़ायदा। यूं भी अब तो मुझे इन सब की आदत सी हो गई थी। तकदीर के इस फैसले के आगे हथियार डाल दिए थे मैंने तो। होने को प्राइवेट कंपनी में मैनेजर था रतेश, जाने कैसी मैनेजरी करता था। घर में तो सदा काट खाने को दौड़ता। जाने क्यों हमारी ज़िंदगी का व्याकरण शादी के साढ़े तीन वर्षों बाद भी नहीं बैठ पाया। किंतु इंसान हूँ, कभी तो मन प्रतिकार कर ही उठता। आखिर मेरा भी स्वाभिमान है, सो कह बैठी, जानती हूँ आपको मुझ में कोई दिलचस्पी नहीं, मैं देह बनकर रह गई हूँ मैं आपके लिए, वह भी आपकी मर्जी के अनुसार, कारण कोई नहीं। वह पहली ही रात कह चुका था, माँ बाप ने जबरदस्ती गले बांध दिया है तुम्हें। कौन पत्नी होगी जो पति के गले बंधना चाहेगी? अरे वह तो दिल में स्थान पाना चाहती है पति के, ताकि भावना और संभावनाओं का सेतु दोनों के बीच बना रहे। अब हृदय को कौन समझाए? ये बात नहीं कि मैंने प्रयास नहीं किए, साढ़े तीन वर्षों में बहुत प्रयास किया कि किसी तरह रतेश सामान्य हो, दोनों के बीच सब कुछ अन्य दंपतियों सा हो, मगर रतेश है कि कुछ समझने को ही तैयार नहीं। मैंने तो यहाँ तक कहा कि रतेश क्या बेहतर नहीं होता आप अपने माता पिता को पहले ही मना कर देते तो आप और मुझे इस तरह के अनचाहे रिश्तों का दंश न झेलना पड़ता। अब भले ही प्रेम न सही, मगर संबंधों का परिणाम बनकर राम्या भी आ चुकी है हम दोनों के बीच। अब तो अपने आप को बदलो रतेश, जिंदगी मिली है तो उसे खुश होकर जियो, नाराज मत करो जिंदगी को। मगर जाने किस पत्थर का बना था वह कि तिल भर भी पिघलने को तैयार नहीं। चाहे अनचाहे पलों का प्रतिफल ही सही, मगर हमारा खून है राम्या। अफसोस कि राम्या भी हम दोनों के बीच सेतु न बन पाई। रतेश को राम्या से भी कोई लगाव नहीं।
जैसे एक पिता के मन में अपनी संतान के प्रति होता है। इसीलिए मुझे राम्या की अधिक चिंता थी। आखिर माँ हूँ, मातृत्व का सुख दिया है, अतः ऋणी हूँ इस बच्ची की। जिंदगी में अब एक वही तो मेरी आस थी, वरना इतने धूपिल सफ़र में एक भी छायादार दरख्त नहीं जिसकी छाह तले कुछ पल विश्राम कर सुकून पा सकूं। जैसे तैसे अनमनी सी मैं बिस्तर से उठी और रसोई की ओर बढ़ गई। चाय नाश्ते के बाद हफ्ते भर के कपड़े धोकर दोपहर के खाने की तैयारी में जो लगना था। संडे हम कामकाजी महिलाओं पर और भी भारी रहता है। मैं यहाँ वहाँ से कपड़े बटोरने लगी। जैसे ही रितेश से कहा, अपने कपड़े दे दीजिए धोने को। दे दूं? मतलब क्या है तुम्हारा? जब सब मुझे ही करना है तो तुम क्यों यहाँ हो? रितेश जाने क्यों भिड़ने को आतुर था। उसने ये बात कुछ इस तरह कही कि मेरा आर्थराइटिस का दर्द दिल के दर्द से जुड़कर और भी बढ़ गया। क्या आज देर तक सोकर मैंने कोई गुनाह कर दिया? क्या मेरा अपने पर तनिक भी अधिकार नहीं? आहत हो गया था मन, सो कह बैठी, आखिर चाहते क्या हैं आप? क्यों इस तरह रोज नया नया फसाद खड़ा कर देते हो? दोनों की तकरार बढ़ने लगी तो राम्या सहमी सी मेरे कदमों में आकर चिपक गई। पिता के नाम से ही सहमी सहमी रहती थी मेरी बच्ची। मैं महसूस कर रही हूँ इन दिनों आपकी आंखों में मैं कुछ ज़्यादा ही किरकिरी बनकर चुभने लगी हूँ। हैरान हूँ, कोई भी पुरुष इतना निष्ठुर कैसे हो सकता है कि उसे अपनी पत्नी ना सही कम से कम बेटी से तो लगाव होता। मुझे तो शक होता है रितेश कि तुमने कहीं कोई और दुनिया बसा रखी है, इसलिए यह सब प्रपंच रचते रहते हो। कई दिन से मन में बात घुट रही थी, सो आज यह आक्रोश जुबान पर आ ही गया। मुझे पीटते देख राम्या ने जोर जोर से रोना शुरू कर दिया। रितेश कुछ पल को अंदर गया तो मुझे लगा बला टली, मगर कुछ ही देर में वह बाहर आया तो उसके हाथ में एक शीशी थी। मैं कुछ समझ पाती इससे पहले उसने राम्या का हाथ पकड़कर उसे पीछे की ओर धकेल दिया। तो मुझे कुछ संदेह हुआ कि इस बोतल में कुछ तो है ऐसा, मगर रितेश इतनी घिनौनी हरकत करेगा मैं सपने में नहीं सोच सकती थी।
मैंने तो यह सोचकर उसे उसके हाल पर छोड़ दिया था यह एक मानसिक रोगी है जिसे दुर्दैव ने मेरे साथ बांध दिया। जो भी हो, जैसे भी हो, निर्वाह करना है, मगर आज वह पूरे राक्षस के अवतार में था। उसने मुझे धक्का मारकर जमीन पर गिराने की कोशिश की तो मैंने उसकी गिरफ्त से निकलकर बाहर की ओर भागने की। अभी दरवाजे की कुंडी खोली पाई थी कि रितेश ने मुझे बालों से खींचकर वापस भीतर की ओर धकेल दिया। मुझ बेवकूफ़ को अब तक उसके खतरनाक इरादे पर यकीन नहीं हो रहा था कि वह इस तरह की किसी घटना को अंजाम देगा। क्या है तुम्हारे हाथ में रितेश, क्या चाहते हो? मैंने अपनी आवाज़ तेज करते हुए कहा। मैं तुमसे मुक्ति पाना चाहता हूँ, हमेशा हमेशा के लिए। मैं तुम्हें आज़ाद करती हूँ रितेश, मगर ये ये शीशी फेंक दो। उसके खतरनाक इरादे देख हाथ से बोतल छीनने का प्रयास करते हुए मैंने कहा था। मैं बहुत घबरा गई थी। देख रही थी रितेश के सिर पर जुनून सवार है। उधर राम्या मुझसे लिपटने को आतुर थी। तू वहीं रुक मेरी बच्ची, पास मत आना, इस आदमी के सिर पर भूत सवार है इस समय। तू निशी आंटी के पास चली जा राम्या। मैंने चिल्लाते हुए राम्या को वहां से हटाने का प्रयास किया, मगर बच्ची तो नादान थी, वह मुझे छोड़कर कैसे जाती। मम्मी, मम्मी, पापा छोड़ दो, मत मारो मम्मी को, मम्मी मर जाएगी। कैसे रोते हुए राम्या अपने नन्हे हाथों से रितेश को मार रही थी। ढाई बरस की बच्ची अपनी पूरी ताकत लगा रही थी मुझे बचाने के लिए। एक मासूम बच्ची की मासूम फरियाद भी रितेश के पाषाण हृदय को नहीं पिघला सकी। जाने किस मिट्टी का बना था मरदूद इंसान। उसने मुझे जमीन पर पटक दोनों पैरों के बीच इस तरह भींच लिया, मैं चाह कर भी उसकी कैद से मुक्त नहीं हो पा रही थी। ओह, आज भी सोचकर दिल कांप उठता है। टेलीविज़न पर ही सही देख चुकी थी ऐसी अटैक पीड़िताओं की त्रासदी। अब मेरा डर लम्हा लम्हा बढ़ता जा रहा था। मुझे यकीन होने लगा था कि यह पागल इंसान आज हिंसक पशु बना हुआ है और पशु हिंसा की कोई सीमा नहीं होती। मेरी पकड़ ढीली पड़ती जा रही थी। मैंने महसूस किया कि मुझे किसी का सहयोग लेना चाहिए। अब बात घर की नहीं रही। फ़ोन भी मुझसे इतनी दूर था और मैं उस दानव के चंगुल से निकल नहीं पा रही थी।
मैंने राम्या को सचेत करते हुए कहा, बेटी जल्दी से जाकर निशी आंटी और अंकल को बुला ला, इसके अंदर हैवान सवार है, ये कुछ भी कर सकता है। नहीं मम्मी, मम्मी मैं नहीं जाऊंगी। राम्या जिद पर अड़ी रोती जा रही थी। जा मेरी बच्ची, नहीं तो ये तेरी मम्मी को मार डालेगा। मैं चिल्लाकर बोली तो सहमी सी राम्या निशी को बुलाने दौड़ पड़ी। मेरा हौसला गिरता जा रहा था। राम्या को दरवाजे की तरफ भागते देख रतेश को मानो अपनी योजना पर पानी फिरता सा लगा। उसने बोतल खोल ली और मेरे सिर तक ले आया। उसके पैरों में जकड़ी मैं मुक्त होने को तड़प उठी। छोड़ दे राक्षस, ये क्या कर रहा है? जानता नहीं तू भी नहीं बच पाएगा। छोड़ दे मुझे भगवान के लिए, मेरी बेटी छोटी है, तुझे नहीं मगर उसे मेरी ज़रूरत है। मैं तुझे आज़ाद करती हूँ अभी इसी पल। मगर उस मानसिक रोगी ने आखिर अपने मन की कर ही ली। वह बड़े इत्मीनान से धार बनाकर बोतल को मेरे सिर पर उड़ेलने लगा। किसी को तिल तिल कर मारना क्या होता है उस दिन मैं समझ पाई। मैंने अपनी दोनों हथेलियों से चेहरे को ढक लिया। तेजाब अपने बहाव के साथ मेरे सिर से होता हुआ चेहरे पर रखी हथेलियों को भिगोता, उंगलियों के पोरों से रिश्ता मेरे चेहरे पर धारियां बनाता बहने लगा। कनपटी से होता हुआ मेरी गर्दन छाती को जला रहा था। ऐसा लग रहा था मानो किसी ने मेरे शरीर के उस हिस्से को आग की लपटों में फेंक दिया हो। मैं जोर जोर से चीखते हुए रो रही थी। कुछ पल के बाद लगा कि बहाव बंद हो गया है, तो मैंने डरते हुए धीरे से चेहरे पर से हथेलियों को उठाया तो देखा वह नरभक्षी अपना शिकार कर वहां से जा चुका था। पल भर में अपनी ही सहधर्मिणी का जीवन नरक बना कैसे चैन पाया होगा उसने। उस वक्त मैं नहीं देख पा रही थी मेरे सिर की क्या स्थिति है, मगर देख पा रही थी अपनी हथेलियों को, महसूस कर पा रही थी चेहरे के कुछ हिस्से, गर्दन, पीठ, पेट और कोहनियों में बहुत जल रहा था। देखा तो शरीर की चमड़ी जलकर पिघल रही थी। ऐसा लग रहा था मानो कोई कपड़ा बेदर्दी से खींचने पर कतरा कतरा फटता है, उस तरह मेरी चमड़ी जगह जगह से फट रही थी। शरीर से चमड़ी ऐसे निकल रही थी जैसे कोई प्लास्टिक पिघल पिघल कर मोम सा टपक रहा हो। टपकते समय वह आस पास की त्वचा को भी अपने साथ खींचकर ले जा रहा था। कई जगह चमड़ी ही नहीं, साथ में मांस भी लटक रहा था, जिससे रक्त रिस रहा था। उफ!
वह दर्द कितना असहनीय था। तेजाब की गंध नाक के नथुनों में कई दिनों तक स्थायी हो गई थी। काश मौत ने मुझे उसी पल अपने आगोश में ले लिया होता। अपना गुबार निकालकर वह मरजात तो कमरे से यूं ही बाहर निकल गया, मानो कुछ हुआ ही नहीं। कोई किसी को कैसे इतना दारुण दुख दे सकता है? ऐसा आदमी जो प्रेम का मतलब ही नहीं जानता, वह किसी और से भी कैसे प्यार कर सकता है? निश्चय ही मनोरोगी था। मैं उसका शिकार हो गई। जाने कब तक मैं चीखती रही, उठकर बाहर भाग पाती, पैरों में इतनी हिम्मत नहीं थी। फिर दर्द के मारे कब बेहोश हो गई मुझे नहीं पता। कब निशी और मुकुंद भाई साहब राम्या के साथ आए और कैसे मैं हॉस्पिटल पहुंची। हॉस्पिटल में ज़रूर कुछ पल को होश आया था, फिर दर्द ने आ घेरा। मेरी चीखों से नर्स और डॉक्टरों का दिल भी पिघल गया। ओह, मेरा सिर! ऐसा लग रहा था मानो किसी ने बालों को नोचकर उसकी खाली जगहों पर मिर्च का सिरप उड़ेल दिया हो। आह, आज भी वह भयानक स्मृतियाँ मेरे जख्म को हरा रखती हैं। चेहरा ऐसे जल रहा था जैसे किसी ने नुकीले कांच से चीर दिया हो। गर्दन, छाती, कमर हर जगह जल रहा था। किसी का स्वर भी सुनाई दिया। भला हो आंखें बच गईं। तब मुझे याद आया, मैंने अपनी हथेलियां रख ली थी। कहते हुए राम्या को पुकारा। तब निशी ने कहा था, घबराओ नहीं, राम्या हमारे पास सुरक्षित है, उसे कुछ नहीं हुआ। तुम्हारे मायके खबर कर दी है, वे लोग आते ही होंगे। तुम आराम करो हुमा, तुम्हें दर्द हो रहा है। आराम? ये जिंदगी बड़ी पहेली है। किसी से बेवफाई पर उतर आती है तो किसी को अपने सभी पैंतरे दिखला जाती है। नहीं जानती मैंने क्या बिगाड़ा था ज़िंदगी का। इस दर्द का एक ही इलाज था डॉक्टर के पास, बस पेन किलर, जो मेरे दर्द को कम नहीं कर पा रहा था। शायद सर पर तेजाब गिरने से या फिर भयानक दर्द के कारण मैं कोमा में चली गई। मेरे जीने की उम्मीद भी सभी ने खो दी होगी। माँ ने तो मेरे मरने की दुआ भी मांग ली थी भगवान से। अफसोस, भगवान ने माँ की फरियाद भी नहीं सुनी। सच्चाई तो यही है कि अधिकतर एसिड पीड़िताएं हादसे में ही दम तोड़ देती हैं। जो जिंदा रह जाती हैं वो फिर उठ नहीं पाती। उठना भी चाहें तो जो शख्सियत उन्हें इस हादसे के बाद मिलती है वह उठने नहीं देती। शायद इसी सोच ने एक माँ को अपनी बेटी की मौत मांगने पर विवश कर दिया।
पंद्रह दिन बाद मैं मौत से जंग जीतकर लौट आई, मगर घाव में Risan अब भी बाकी था। हाँ Risan, जले छालों से Risan, रिश्तों के छल की Risan नहीं। राम्या जो शायद इस घटना के पूर्व से साक्षी थी, इसलिए मेरे इस रूप को देखकर घबराई नहीं, ना ही नफरत से मुंह फेरा। उल्टे मासूम दिलासा देती, मम्मा ताता हो गया आपको, पापा गंदे, मम्मा अच्छी। हॉस्पिटल से छुट्टी मिलने की उतनी खुशी नहीं थी जितना गम इस जीवन को पुनः पाने का था। शायद अभी और हिसाब बाकी रह गया था जिंदगी का। लौटने पर माँ से पूछा, रितेश कहाँ है? उसका कोई पता नहीं। रिपोर्ट लिखाई है तेरे भैया ने, पुलिस खोज रही है, मगर न मालूम किस दुनिया में जा छिपा है नामुराद। घर लौटने पर पाया मेरी कोई भी पुरानी तस्वीर कमरे में नहीं थी। यहाँ तक कि ड्रेसिंग टेबल का कांच भी वहाँ नहीं था। मैंने पूछा था माँ से, माँ ड्रेसिंग टेबल का कांच कहाँ गया? वो सफाई करते हुए कांच टूट गया मुझसे बेटा। अपने हाथ पेट के जले हिस्से को तो मैं रोज ही देख पा रही थी, पूरा चेहरा तो अभी तक नहीं देखा मैंने। मगर एक दिन बाथरूम में पानी की भरी बाल्टी में अपना अक्स देखकर चीख पड़ी। मेरे सिर की चमड़ी किसी प्लास्टिक के टुकड़े की तरह कई जगह से एकदम सपाट, चिकनी, कहीं कहीं चमड़ी के सिमट जाने से गुच्छा हो वह भाग ऊपर को उठ गया। कई जगह बालों के गुच्छे हैं, जैसे रामायण महाभारत सीरियल में कोई भयानक राक्षस को दिखाया जाता था। काश कोई पैमाना होता मेरी वेदना को नापने का, तो नाप कर दिखा देती कितनी वेदना से गुजरी हूँ मैं। बेटी यही सच्चाई है अब जिंदगी की, तुझे इसे स्वीकारना होगा, माँ ने आगोश में लेकर समझाया। हाँ माँ, स्वीकारना तो होगा ही, सच तो स्वीकारने के लिए ही होता है, और मैंने जिंदगी के इस सच को स्वीकार लिया। मेरा चेहरा अब इस दुनिया के लिए भयावह हो गया था, मगर उतना नहीं, क्योंकि आगे का हिस्सा हथेलियों ने खुद को झुलसाकर बचा लिया था।
मगर दोनों कनपटियों की चमड़ी झुलस कर कान से चिपक गई थी। निशी ने बताया था, हुमा, तुम्हारे कानों की बालियां भी तुम्हारी कनपटी से लटकती चमड़ी से चिपक गई थी। डॉक्टर ने बहुत मुश्किल से निकाली। हाथ लगाने की जगह नहीं थी। जहां हाथ लगाओ खून की धार बहने लगती और फिर तुम्हें भी बहुत तेज दर्द होता, तुम चीख पड़ती। वही आखिर बालियों और कानों का साथ था। उसके बाद न कान रहे न बालियां। गर्दन और सामने छाती का भाग भी झुलसकर चितकबरा सा हो गया था। दोनों हथेलियों को तो मेरा ही मन देखने का नहीं करता, किसी और की तो क्या कहूँ। उफ, क्या कह गई, उन्हीं हथेलियों ने तो मेरी आंखें बचाई हैं। मुझे हौसला दिया कि उन ऐसी पीड़िताओं को देखो जिनका पूरा चेहरा झुलसा हुआ है, आंखें भी खो चुकी हैं। प्रतेश का कहीं कोई पता नहीं था, पुलिस खोज नहीं पाई उसे। वैसे भी उनके पास कई बड़े बड़े अपराधों की मोटी मोटी फाइलें पेंडिंग हैं। फिर एक मामूली स्कूल शिक्षिका के लिए वे भी क्यों परेशान हों। कुछ नारी मंचों ने कैंडल मार्च अवश्य किया, मगर इन कैंडल मार्चों से कब कितनी जिंदगियों की रोशनी लौटी है। पति पत्नी का घरेलू मामला कहकर फाइल बंद कर दी जाती है। मुझे दबे स्वर में यह भी सुनने को आया कि लोग कह रहे हैं पत्नी का कहीं कोई चक्कर रहा होगा, इसलिए पति ने परेशान होकर यह कदम उठाया, वरना कोई भला ऐसा कर सकता है। ये थी पुरुषवादी सोच, जिन्हें हम स्त्रियों की पीड़ा कहाँ नजर आती है। खैर, माँ छह माह साथ रहीं, फिर उन्हें भी अपनी गृहस्थी संभालनी थी, चली गई। शारीरिक पीड़ा क्या कम थी जो यह मानसिक पीड़ा भी मुझे झेलनी पड़ी। जिंदगी तो उसी दिन खत्म हो गई थी, अब तो बस ठेल रही हूँ जिंदगी को। एक ने मेरा चेहरा झुलसाया तो बाकियों ने मेरा दिल झुलसाया। इतने बरसों बाद जख्म तो भले ही भर गए हैं, किंतु मन के घाव अभी हरे हैं। उनकी Risan अब भी दर्द देती है। इतने बरस हो गए उस घटना को, मगर उसके बाद फिर कभी रातों को सुकून से सो नहीं पाई। तेजाब, यह कैसा हथियार ईजाद किया है लोगों ने जो जिंदगियों को तबाह कर रहा है। क्या इसका व्यापार अर्थव्यवस्था का इतना ज़रूरी हिस्सा है कि उसे सख्ती से रोका नहीं जा सकता? या फिर हमारे देश में जिंदगियां सस्ती हैं, बाकी संसाधन कीमती? जिंदगी जीने के लिए मेरा संघर्ष फिर शुरू हो गया।
सरकारी स्कूल होने से नौकरी बरकरार थी, जिसने माँ बेटी को परिवार और समाज के सामने याचक बनने से बचा लिया। अन्यथा ऐसी जली देह से कहीं नौकरी भी मांगती तो कोई न देता। बच गई हूँ तो यह भी तय है कि ज़िंदगी का सफ़र थमना नहीं है। अपने लिए नहीं तो राम्या के लिए ही सही। कभी मन में आत्महत्या जैसा भाव भी आया, मगर फिर राम्या का चेहरा आंखों के सामने आ जाता। उस मासूम का क्या दोष है? किसके सहारे जिएगी? कौन है जो उसे उसके बाद सहारा देगा? हादसे इंसान को तजुर्बेकार बना देते हैं और समय से पहले बड़ा भी बना देते हैं। राम्या भी समय से पहले समझदार हो गई। एक खूंखार बाप ने अपनी ही बेटी का बचपन उससे छीन लिया। जिस उम्र में बच्चे परियों की दुनिया में घूमते, अपने हमउम्र साथियों के संग खेलते, मुस्कुराते हैं, मेरी बच्ची मेरी मनहूस शक्ल से चिपती रहती। क्या बिगाड़ा था मैंने हृतेश का? अरे, मैं तो उसकी हर जाति को बर्दाश्त कर रही थी। एक दो बार माँ से कहा तो उन्होंने वही सीता सावित्री बनने की सीख दे अपना फर्ज निभा दिया। यद्यपि मेरी कोई आर्थिक व्यवस्था नहीं थी, चाहती तो तलाक ले सकती थी, मगर फिर सोचती रही ये समाज बिन बाप की बेटी के लिए जीवन का सफ़र कहीं और मुश्किल न कर दे। ओह, इन रूढ़ियों को ढोना कितना भारी पड़ा मुझे। काश मैंने उस दानव को पहली बार की हिंसा के बाद ही छोड़ दिया होता। कम से कम आज कुछ मुस्कान तो मेरे हिस्से में होती। वक्त ने मुझमें आईना देखने का साहस ला दिया था। जिन पुरानी तस्वीरों को देखकर मैं रोया करती थी, राम्या ने उन्हें हटा दिया। मैंने भी स्वीकार कर लिया, अब सिर्फ यही मेरा यथार्थ है, यही वर्तमान है और यही मेरा भविष्य। इसीलिए घर की दहलीज को लांघने से पहले अपने सिर, चेहरे के साथ गर्दन और हाथों को भी कवर कर लेती, मानो कोई गुनाह किया हो। मेरे सिर पर जगह जगह चंद बालों की कुछ लटें बची रह गई थीं, जैसे खरपतवार हुआ करती है। बाकी जमीन तो हमेशा के लिए बंजर हो गई थी, मगर ये राम्या का प्रेम था, वह मेरे सिर पर बड़े प्रेम से मालिश करती, उन चंद बालों को लेकर मेरी चोटी बनाती।
कभी मेरे हाथों में चूड़ी सजाती, माथे पर बिंदी लगाकर कहती, my mama is most beautiful mother in the world. चलो मामा कहीं घूमकर आते हैं। सच्चाई तो यही है, हम जहाँ भी जाएं लोगों की दृष्टि हम पर ऐसे अटक जाती मानो हम किसी और दुनिया से आए प्राणी हैं। पार्क में, सड़कों पर मैं ही लोगों के आकर्षण का केंद्र बनती। ऐसे में मुझे राम्या पर बहुत तरस आता। बेचारी बच्ची मेरी वजह से खुलकर जी भी नहीं पा रही है। घर ही हमारी दुनिया थी। मैं जानती थी स्कूल में बच्चे भी मुझसे पढ़ना नहीं चाहते थे। उनका दोष भी नहीं, ग्लैमर की दुनिया है। कई साथी भी पीठ पीछे मेरा मजाक उड़ाते। कैंपस के बच्चे मेरी वजह से राम्या से भी दूरी बनाए रहते। उसकी मम्मी भूतनी जैसी लगती है, भूतनी। कभी सोचा नहीं था जिंदगी में ऐसी उपमा से भी अलंकृत होना पड़ेगा। तब समझ आया, एसिड केवल एक इंसान पर ही नहीं गिरता, उसके पूरे परिवार को अपनी चपेट में ले लेता है। किसी से कोई शिकायत नहीं। जिंदगी में फिर कभी खुशियां आएंगी, यह संभावना समाप्त हो चुकी थी। उसने मेरी ही नहीं, अपनी बेटी की जिंदगी के भी सारे सपनों को जलाकर राख कर दिया था। मगर जब जिंदगी से पंगा ले ही लिया है तो डर कैसा। ममा, शरीर ही तो झुलसाया है उसने, रूह में तो जान बाकी है ना, फिर क्यों हम जिंदगी से निराश हों। मेरी बच्ची कितनी बड़ी हो गई है और समझदार भी। सॉफ्टवेयर कंपनी में इंजीनियर है। मैं सेवानिवृत्त हो चुकी थी तो वह मुझे अपने साथ ही रखती। जब उसे एसिड अटैक के बारे में ज़्यादा बेहतर समझ आने लगा था, शायद इसलिए उसका प्यार मेरे प्रति और गहरा हो गया था। कभी सोचती हूँ अच्छा हुआ मैंने उस दिन राम्या को निशी के घर भेज दिया, वरना कहीं मासूम बच्ची मेरे चीखने पर मुझसे आकर लिपट जाती तो। नहीं नहीं, यह कल्पना भी मन स्वीकार नहीं करती। मैं समझाते समझाते हार गई। बेटी, दुनिया में सभी इंसान तेरे पिता की तरह नहीं हैं। वो तो असामान्य आदमी था, उसके सीने में शायद दिल ही नहीं बनाया था भगवान ने। एक ऐसे इंसान के बल पूरी पुरुष कौम को तो नहीं नकारा जा सकता। ऐसा होता तो यह दुनिया कैसे चलती। मगर मैं उसके मन से पुरुष जाति के प्रति भरा यह मैल धोने में सफल नहीं हो पा रही हूँ।
पति पत्नी के रिश्तों की टकराहट के ताप ने प्रेम, सद्भावना, अपनत्व को भाप बनाकर घर की दीवारों से उड़ा दिया है। रिश्तों की इस टूटन से संबंधों का जो रिसाव हुआ है, उसकी Risan मेरी बच्ची के जीवन को लील रही है। क्या कोई है जो मेरी सहायता करे ताकि मेरी बच्ची का यह नीरस जीवन मरुस्थल की धूल भरी आंधियों से निकलकर प्रेम की स्निग्ध सरिता में डुबकी लगा रसमय हो जाए। जब आप कहानी सुनते हुए मेरे साथ यहाँ तक आ ही गए हैं तो कृपया मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब अवश्य करें। धन्यवाद।